hi guys वापस से मैंने यहाँ से अपने सेकंड नंबर वीडियो को शुरू कर दिया। तो यहाँ पे मम्मी जस्ट फ़ोन लेके अपने फ़ोन पे पता नहीं क्या क्या देख रही थी और मैं यहाँ पे अपने दीदी के बेटे को लेकर मस्ती कर रही थी। वो जस्ट अभी सोकर उठकर आया था और मुझे देख के बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया था और बस मेरी गोद में था। मैं उसे खूब किस्सी विस्सी ले रही थी। यार बहुत क्यूट है ये, बहुत क्यूट है, बहुत क्यूट है। सो, देख सकते हो यहाँ पे मेरी बेटी साइड में खड़ी होकर कुछ बोल रही थी तो मैंने उसे भी बुलाया। बुलाने के बाद उससे भी प्यार किया। बच्चों का ऐसा होता है ना कि मुझे प्यार क्यों नहीं कर किया आपने। ये देखो, ये मेरे साथ कुछ बदमाशी करते हुए अपने पता नहीं क्या एक्शन दिखा रहा था, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उसके बाद ये मेरे साथ थोड़ा बहुत पता नहीं मस्ती करके वो सीधा चला गया। वहाँ मेरी बेटी खेलते हुए। उसके बाद सुबह सुबह मेरी मम्मी ने मुझे चाय दिया, टोस्ट दिया और चना दिया। मैं, मेरे हस्बैंड और मेरी मम्मी बैठ के आराम से गपशप कर रहे थे और चाय टोस्ट ये मेरी मम्मी है, चाय टोस्ट खा रहे थे। उसके बाद जाकर मैं नहा कर आई। आने के बाद सत्तू वाली रोटी, अचार और चाय। सत्तू वाली रोटी किन किन लोगों ने ट्राई किया कमेंट में ज़रूर बताना, बहुत ही यम्मी लगता है। मुझे आलू का पराठा और सत्तू वाली रोटी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये सत्तू वाली रोटी मैंने खाया और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं बहुत मज़े ले लेकर खा रही थी यार, बहुत टेस्टी भी हुआ था, मुँह में पानी आ चुका है। सो यहाँ पे मैं अपने बेटी को खिलाते हुए, मेरी बेटी मस्त फ़ोन में कार्टून देखते हुए और मैं यहाँ पे खा रही हूँ, चाय की मज़े ले रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं, मेरी दीदी हम लोग बैठ के बातें कर रहे थे। उसके बाद मैंने छोटा सा एक क्लिप निकाल लिया अपना भी और थोड़ा बहुत ऐसे अपने बालों को दिखाते हुए, स्टाइल मारते हुए। उसके बाद दोपहर हो गया। दोपहर को खाना खाने पे मम्मी ने दाल, सैलेड और मटन बनाया था। सो मैं, मेरी दीदी, मेरी मम्मी हम लोग सबको एक साथ बैठकर खा रहे थे। वो कैमरा शाय है, वो कैमरे में नहीं आना चाह रही थी, इसलिए मैंने उसे कैमरा, उसके तरफ कैमरा नहीं किया, बट मैं उससे बातें कर रही थी और मज़े ले लेकर खा रही थी। मटन भी बहुत अच्छा हुआ था, बहुत टेस्ट लग रहा था। शाम हो चुका था तो बहुत दिनों के बाद मैं अपने mummy ke ghar गई थी, इस वजह से मम्मी ने कहा कि चलो कहीं घूम के आते हैं। तो हम यहाँ सारे लोग तैयार होकर बस यहाँ इसको देखना, इसको देखना, हाँ कैसे मुँह बनाएगा, देखो देखो। सो ये कुछ कहीं जाने मांग रहा था तो मेरे हस्बैंड उसे जाने नहीं दे रहे थे ना, इसलिए वो रोने लगा। सो शाम हो गया था तो मैं, मेरे हस्बैंड और मेरी फैमिली, मतलब मेरी मम्मी, मेरी दीदी, मेरी दीदी का लड़का, ये सब हम लोग अपने रिलेटिव के घर जा रहे थे मिलने के लिए। तो ये दोनों आगे आगे दौड़ दौड़ के जा रहे थे, पता नहीं कहाँ जा रहे थे, जैसे इनको रास्ता पूरा पता है। <laughs> तो यहाँ पे हम जा रहे थे, पास में ही घर है हमारा, ये मेरी मम्मी और मैं। आ, उसके बाद हम पहुँच गए अपने रिलेटिव के घर। वहाँ पहुँच कर बस हम लोग बातें बातें कर रहे थे। बात करते करते कुछ बात कुछ बातें हो रहा था, कुछ पता नहीं। उसके बाद उन्होंने हमें चाय, बिस्किट, चने और रसगुल्ले ला कर दिए थे, जो कि हमने बहुत अच्छा लगा मुझे और बहुत दिनों बाद मिला, मिली उन लोगों से बातें बातें की। यहाँ पे वो मेरा दीदी का बेटा रोते हुए। उसके बाद वहाँ से आने के बाद मैं और मेरे हस्बैंड थोड़ा वॉक में निकल गए, वहाँ से कुछ ख़रीदारी कर लिया और वहाँ से घर पे चले आए। घर पर आके देखा तो ये नोटी वोटी सा पता नहीं दूध दूध लेके क्या कर रहा था। उसके बाद मैं वापस से अपने बालों को, अपने चेहरे को देखते हुए, वीडियो करते हुए ये इस वीडियो को मैं वहीं पे, यहीं पे एंड करती हूँ। मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो पे। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर लेना मेरे।